नमस्कार, आप देख रहे हैं TPV News और मैं हूं आपके साथ आयुषी महर्षि। शौर्य और साहस की मूर्ति भारत के वीर सपूत छत्रपति शिवाजी महाराज की आज जयंती है। शिवाजी एक महान देशभक्त व कुशल प्रशासक थे। जहां एक तरफ वह महापराक्रमी थे तो वहीं दूसरी ओर वे अपनी दयालुता के लिए भी जाने जाते थे। युद्ध में उनकी रणनीति का कोई सानी नहीं था। वे अपनी छोटी सी सेना से भी मुगलों की भारी भरकम सेना को परास्त कर देते थे। शिवाजी पहले हिंदुस्तानी शासक थे जिन्होंने नौसेना की अहमियत को पहचाना और अपनी मजबूत नौसेना का गठन किया। उन्होंने महाराष्ट्र के कोंकण क्षेत्र के रक्षा के लिए कई किले बनाए, जिनमें जयगढ़, विजयदुर्ग, सिंधुदुर्ग और अन्य स्थानों पर बने किले शामिल थे। इतना ही नहीं, शिवाजी को माउंटेन रेड भी कहा जाता है क्योंकि वे अपने क्षेत्र को बहुत अच्छे से जानते थे और कहीं से भी निकलकर अचानक हमला कर देते थे और फिर वहां से गायब हो जाते थे। उनको गुरिल्ला युद्ध का जनक माना जाता है। वे छिपकर दुश्मनों पर हमला करते थे और उनको काफी नुकसान पहुंचाकर निकल जाते थे। गुरिल्ला युद्ध मराठों की रणनीति सफलता का एक अन्य अहम कारण था। इनमें वह छोटी टुकड़ी में छिपकर अचानक दुश्मनों पर आक्रमण करते और उसी तेजी से जंगलों और पहाड़ों में छिप जाते थे। छत्रपति शिवाजी मराठा साम्राज्य के वो योद्धा हैं जिनके आगे कोई टिक नहीं सकता। छत्रपति शिवाजी को देश के सबसे उन्नतशील और विवेकशील शासक में गिना जाता है। 19 फरवरी 1630 को उनका जन्म प्रतिष्ठित शिवनेरी किले में हुआ और 3 अप्रैल 1680 को उनका रायगढ़ के किले में आखिरी सांस ली थी। शिवाजी को बचपन से ही योद्धा के तौर पर गिना जाता था। उनकी उम्र सिर्फ 15 साल थी जब उन्होंने बीजापुर के कमांडर इनायत खान को मजबूर कर दिया था कि वह उन्हें तोरण का किला सौंप दें। शिवाजी युद्ध के रणनीतियों के महारथी थे और आप में से बहुत ही कम लोगों को ये मालूम होगा कि उन्हें इंडियन नेवी का पितामह भी कहा जाता था। तो चलिए फिलहाल के लिए सिर्फ इतना ही। इसी तरह के लेटेस्ट अपडेट के लिए देखते रहिए TPV News. नमस्कार।